सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल बालाजी स्टडीयड़ को और इस बल आइकन पर क्लिक कीजिए फॉर लेटेस्ट अपडेट वेल्कम टू बालाजी स्टडीयड़ नमस्कार दोस्तों बलाज इस्टेड इर्डा में आपका स्वागत है जैसा कि फ्रेंड्स आप सभी को इंतिजार था BTC DLAT first semester का results का वो announce हो चुका है results friends वही लगवग दुपहर के समय आ चुका था तो जैसा कि website जो है काफी heavy load पर जाता है इसलिए जो है यह results जो है सही से नहीं खुल पा रहा है पर आप यह है कि आप अपना रोल लंबर बार बार ट्राइ करते रही है तो आपको आपका results देखने को जरू मिल जाएगा तो चलिए friends देख लेते हैं कि आप अपना results कैसे देख सकते हैं तो सबसे पहले आपको क्या करना है यह आपकी जो website है यह आप देख रहे हैं http slash करके updla.info.in यह जो है आपको website डालनी है उसके बाद जब आप डालेंगे तो कुछ website इस तरीके से खुल के आ जाएगी फिर इसी में जो है सबसे आप उपर देखेंगे तेयान निव करके लिखके आ रहा है updla 2017 first semester result जब आप इस पे click करेंगे तो friends क्या होगा आपका यह जो है search result में चलने लगेगा और फिर direct जो है आपका यह page खुल जाएगा यह page आप देखेंगे कुछ इस type से होगा उपर updla लिखा होगा नीचे जो है आपको अपना roll number लिखना होगा check result हो first semester 2017 यहाँ पर अपना roll number डाल देंगे जो भी random कोई भी मैं जैसे click करके डाले दे रहा हो तो आप फिर उसके बाद यहाँ पर start चबार पर click करेंगे तो फिर आपका direct जो भी result होगा वो इस type से so हो जाएगा तो आपका result कुछ इस type से कुलके आ जाएगा तो आपको क्या करना है अगर आपको अपनी number देखने तो आपको जो यह वाला भाग है external और internal का यह आपको number देखने हैं जैसे कि external में जो यह number लिखे हैं यह सभी आपके number हैं जो आपको मिले हैं कहाँ पर फ्रेंड्स जो आप paper देने के लिए बाहर जाते हैं और यह जो internal number के नीचे लिखे हैं यह सभी वह number है जो आपको school में मिलेंगे यानि कि जो internal college से ही मिलते हैं आपको percentage निकालने के लिए external के जो जितने विमार से हैं और जो यह internal के जितने विमार से हैं इन सभी को जोड़के जितना भी आया उससे उसको divide करना है आपको 8 से इसे मान के चले हमारा जो है 700 number आया इन सभी को total करके तो हमें simple सा 8 से इने से भाग दे देना है जितना भी आएगा वही हमारा total percentage हो जाएगा और इसके साथ साथ एक चीज़ और आप देख लीजिए कि अगर आपके external में 80% या उससे ज़्यादा है तो आपका a grade होगा अगर 65% या उससे ज़्यादा है मतलब 65% से उपर और 80% से नीचे हैं तो B grade में आएंगे आप और अगर जो है 50% से आप उपर हैं एंड जो है 65% से कम हैं तो आप जो है C grade में आएंगे और 50% से जो कम है वह आप D grade में आएंगे इसी तरीके से internal के लिए भी ये जो है आपका पूरा उसी result के नीचे दिया रहेगा तो friends I hope आप समझ गया होंगे अगर आपको कोई question है कोई query है कोई comment है तो आप उसे comment section में लिके मैं उसे solve करणगो उसके अलावा उसके साथ friends आप सभी अपने percentage जरूर लिके जिससे की मुझे भी पता चले कि कितने ज्यादा highest गए है इस इसके साथ friends में इसी वीडियो की description link में आपको जो result की direct link है जिससे की आप उसी roll number वाले page पे पहुँच जाएंगे वो दे दूगा जिससे की आप उसको बार-बार खोलते रहें क्योंकि जैसा बहुत ज़्यादा heavy load है site इस समय खुल नहीं रही है पर आप बार-बार प्यास क आपको पसंद है तो इस वीडियो को लाइक की जिए सेर की जिए इसके लाव अगर आप हमारी चैनल पर नए हैं तो हमारी चैनल को subscribe कीजिए तो friends मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार thank you for watching